Hello students, basic organic chemistry lecture series के अंदर इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए नेक्स्ट जो वीडियो मैं लेके आया हूँ आपके लिए वो है मोनोवैलेंट रेडिकल के ऊपर। बात करते हैं अपन क्या होते हैं मोनोवैलेंट रेडिकल, लेकिन उससे पहले बात करेंगे कि ये रेडिकल्स क्या होते हैं। तो देखो, सीधी सी बात है, किसी भी कार्बन के कंपाउंड से अगर आप हाइड्रोजन रिमूव कर देते हो और हाइड्रोजन रिमूव करने के बाद जो वैलेंसी फ्री हुई है उसको वैसे के वैसे रख देते हो, वैलेंसी को फ्री रहने देते हो, तो जो स्पीसीज बनती है आपके उसको क्या बोलते हैं अपन, रेडिकल बोलते हैं। को मोनोवैलेंट रेडिकल भी बोला जाता है क्योंकि आपने एक हाइड्रोजन हटाकर एक वैलेंसी फ्री की है, तो इसको अपन मोनोवैलेंट रेडिकल के नाम से भी जानते हैं। अब मोनोवैलेंट रेडिकल के अंदर अपने सिलेबस में कौन से हैं उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहला मोनोवैलेंट रेडिकल जो अपन पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे एल्केन का मोनोवैलेंट रेडिकल। तो सबसे पहला हेडिंग डाल रहा हूं मैं, Monovalent Radicals Of alkane. कोई भी एल्केन हो आपके पास, अगर आप वहां से हाइड्रोजन रिमूव करके वैलेंसी फ्री कर देते हो तो क्या बन जाता है उसका, रेडिकल बन जाता है। और इस रेडिकल के नाम लिखने का तरीका है कि एल्केन के पीछे का एन हटा दो और एल लगा दो। तो एन हटा के एल लगाऊंगा तो क्या बन जाएगा, एल्कीन बन जाएगा। तो ये जो एल्किल होते हैं ना, ये आपके और कुछ नहीं, एल्केन के मोनोवैलेंट रेडिकल ही होते हैं। हमें बड़ा कंफ्यूजन रहता है एल्किल क्या होते हैं, एल्केन क्या होते हैं। तो एल्किल और कुछ नहीं, आपके एल्केन के मोनोवैलेंट रेडिकल ही हैं। आई बात समझ में? कुछ एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल लेता हूं मैं, मैंने लिया सी एच फोर, से बोलते हैं अपन मीथेन। मीथेन का अगर मुझे रेडिकल बनाना है तो एक हाइड्रोजन हटा देता हूं, तो नाम क्या हो जाएगा इसका, नाम हो जाएगा इसका मैथिल। जैसे मैंने लिया C S three, C S three, इसको बोलते हैं अपन एथीन। दोनों कार्बन एक जैसे हैं, दोनों हाइड्रोजन भी एक जैसी है, तो कहीं से भी आप एक हाइड्रोजन हटाकर वैलेंसी फ्री कर दोगे तो आपको सेम टाइप का रेडिकल ही यहाँ से मिलेगा। तो चाहे यहाँ से एक हाइड्रोजन हटाओ, यहाँ से हटाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, C S three C S two valency free, ये बन गया एथेन से आपके पास एथिल, जिसको कई बार ईटी लिख के भी आपको मिल सकता है, और C S three C S two को कई बार आपको सी टू एस फाइव और वैलेंसी फ्री इस फॉर्म में भी ये आपको मिल सकता है। सही है, तो सिंपल है बड़ा, एक हाइड्रोजन हटाकर वैलेंसी फ्री करनी है और बनने वाला कंपाउंड क्या कहलाता है, Monovalent radical. अब कई बार ये दिमाग में क्वेश्चन आता है कि वैलेंसी फ्री क्यों करते हैं। एक्चुअल में रेडिकल्स सब्सटीट्यूएंट्स की तरह बिहेव करते हैं आईयूपीएसी नेम में, तो हम ये वैलेंसी इसलिए फ्री करते हैं ताकि मेन कार्बन चेन के अंदर इनको अटैच किया जा सके। ये सब्सटीट्यूएंट्स जब बनेंगे तो मेन कार्बन चेन में इसी फ्री वैलेंसी से ये जुड़ते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स की और बात करते हैं अपन। मैंने लिया C S three, C H two, C S three. यहाँ पर दो तरह के कार्बन मेरे को दिखाई दे रहे हैं, एक ये, ये दोनों सिमिलर है, और ये मिडिल कार्बन जो है ये डिफरेंट है। कैसे पहचाना मैंने? एक तो सिंपल तरीका है कि ये दोनों वन डिग्री है और ये बीच वाला टू डिग्री है। बाकी इससे कई बार आंसर गलत आ जाते हैं, तो उसको देखने का एक जुगाड़ देसी तरीका है मेरे पास। आप इनके आसपास का एनवायरनमेंट चेक करो। जैसे मैंने कहा कि इस सी एच थ्री के एक तरफ सी एच टू है, दूसरी तरफ कुछ नहीं। इस सी एच थ्री के भी एक तरफ सी एच टू है और दूसरी तरफ कुछ नहीं। इसका मतलब इन दोनों के एनवायरनमेंट सेम है, तो ये दोनों एक जैसे। इस सी एच टू के दोनों तरफ क्या है, सी एच थ्री है, तो इसके लिए अलग बोला जा रहा है, इन दोनों के लिए सेम चीज़ बोली जा रही है, तो इन दोनों को सेम कर दिया और ये बीच वाला क्या हो गया, अलग। इसका मतलब आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, दो तरह के रेडिकल्स मिल जाएंगे, C S three, C H two, C H two radical और C S three, C H, C S three radical. अगर आपको रेडिकल्स के आई यू पी ए सी नाम लिखने आते हैं तो आप दोनों का नाम लिखोगे तो दोनों के डिफरेंट नेम आएंगे। इसका मतलब दोनों डिफरेंट तरह के रेडिकल्स हैं। और रेडिकल के आई यू पी ए सी नाम लिखने का तरीका है कि जहाँ से वैलेंसी फ्री है वहाँ एक नंबर दो, और जहाँ कार्बन ज़्यादा मिले उस तरफ आगे बढ़ जाओ। तो चूंकि ये मेरे पास प्रोपेन था तो उससे मिले मिल गया एक तो प्रोपिल, और जहाँ से वैलेंसी फ्री है वहाँ एक नंबर, और उस तरफ आगे बढ़ो जहाँ नंबर ऑफ कार्बन एटम ज़्यादा मिले। चूँकि यहाँ पर इधर जाने पर भी एक ही कार्बन था, इधर भी एक ही कार्बन था, तो कहीं पे भी जाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये वन नंबर पोजीशन पर एक मैथिल रह गया, तो वन मैथिल और दो कार्बन का एथिल। तो इस तरह से आप रेडिकल्स के आई यू पी ए सी नेम भी लिख सकते हो। कुछ और एग्जांपल्स लेता हूँ मैं। जैसे मैंने लिया आइसोपेंटेन। मुझे फाइंड आउट करना है कि आइसोपेंटेन के कितने तरह के डिफरेंट रेडिकल्स बन सकते हैं, तो मैं यही फाइंड आउट करूंगा कि कितने तरह के डिफरेंट कार्बन और हाइड्रोजन यहाँ पर प्रेजेंट है। तो जरा गौर करना है एक बार। मैं देखता हूँ सबसे पहले वही एनवायरनमेंट चेक करने का तरीका। इस सी एच थ्री के एक तरफ सी एच है, दूसरी तरफ कुछ नहीं। इस सी एच थ्री के भी एक तरफ सी एच है और दूसरी तरफ कुछ नहीं। इसका मतलब इन दोनों के लिए सेम एनवायरनमेंट है, तो ये दोनों सेम होंगे। सी एच ऑलरेडी डिफरेंट दिख ही रहा है, इधर सी एच थ्री है, इधर सी एच टू है, तो ये वैसे ही डिफरेंट है। इस सी एच टू के एक तरफ सी एच है, दूसरी तरफ सी एच थ्री है, इसके जैसे भी एनवायरनमेंट किसी का नहीं है। अब कई बार कंफ्यूजन होती है कि ये मैथिल सी एच थ्री भी इन्हीं दोनों के जैसा होगा, ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन आपको यहाँ पर रहता है। लेकिन देखो बेटा ऐसा नहीं है, ये जो मैथिल है ये इन दोनों से भी डिफरेंट है। इनके लिए क्या बोला जा रहा है, इसके लिए क्या एनवायरनमेंट देखा जा रहा है, देखो इसके एक तरफ सी एच टू है, दूसरी तरफ कुछ नहीं, जबकि इन दोनों के लिए क्या बोला गया था, एक तरफ सी एच थ्री और दूसरी तरफ कुछ नहीं, यानी इसके लिए अलग चीज़ बोली गई थी, इसके लिए अलग लाइन बोली जा रही है, यानी कि दोनों का एनवायरनमेंट अलग-अलग है। इसका मतलब मुझे यहाँ पर डिफरेंट चार तरह के रेडिकल्स यहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप एनवायरनमेंट चेक करके किसी भी कंपाउंड के रेडिकल्स बना सकते हो। अब अपन बात कर लेते हैं एक एक एग्जांपल लेकर एल्कीन और एल्काइन के Monovalent रेडिकल कैसे बनते हैं। मैंने लिया एल्कीन, यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव करके इसका रेडिकल बना दिया। नाम लिखने का तरीका होगा ई एन ई हटाओ और ई एन वाई एल जोड़ दो, यानी एल्कीन से बन जाएगा एल्केनिल। जैसे मैंने लिया C H two double bond C H two, ये है आपके पास एथीन, एथीन से बन जाएगा आपके पास एथेनिल। सही है। सेम इसी तरीके से आप एल्काइन का भी कर सकते हो। आपके पास कोई भी एल्काइन आ जाए, आप हाइड्रोजन हटाओ, वैलेंसी फ्री करके उसका रेडिकल बना दो और नाम लिखने का तरीका हो जाएगा कि आयन हटाओ और आइनाइल जोड़ दो, तो एल्काइन से बन जाएगा एल्काइनाइल। मैंने लिया C H triple bond C H, ये था एथाइन। दोनों में से कहीं से भी एक हाइड्रोजन हटा दो और वैलेंसी क्या कर दो, फ्री कर दो। तो देखो आपको बस क्या मिल जाएगा, एथाइन से बन गया एथाइनाइल। सही है। तो इस तरह से आप Monovalent Radicals ड्रॉ करते हो, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। जितने डिफरेंट तरह के आपके पास कार्बन, उतनी डिफरेंट तरह की हाइड्रोजन। बारी बारी से आप एक एक हाइड्रोजन को हटाते हुए आप उतने ही नंबर में Monovalent Radicals ड्रॉ कर सकते हो। आई बात समझ में? तो I hope आपको रेडिकल्स बनाना समझ में आ गया होगा। अगर आपके कोई भी किसी तरह के डाउट्स हो तो डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर मेरे व्हाट्सअप नंबर अवेलेबल हैं, आप वहाँ पे अपने डाउट्स सेंड कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।